हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने इस YouTube channel Nkk Official 3M में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम class 12th की Chemistry का काफ़ी इंपॉर्टेंट Objective question करेंगे। और दोस्तों अभी हम जितना भी क्वेश्चन करेंगे ये आपके बोर्ड एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछा गया है, तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए यह वीडियो होने वाला है, ठीक है। और जितना भी क्वेश्चन अभी हम बताएंगे आपको हर हाल में याद कर लेना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है दोस्तों, देखिए क्वेश्चन है पहला, लोहे का मुख्य अयस्क है। लोहे का मुख्य अयस्क कौन कौन से हैं दोस्तों? देखिए मैग्नेटाइट, सीडेराइट और हेमेटाइट, ये तीनों लोहे का ही अयस्क है। तो इस, इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, इनमें से सभी यानी सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये यानी ये तीनों राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए आप मैग्नेटाइट का सूत्र क्या होता है दोस्तों, तो मैग्नेटाइट का सूत्र याद रखिएगा आप लोग, इसका सूत्र होता है F E three, F E three O four. याद रखिएगा मैग्नेटाइट, अगर मैग्नेटाइट का सूत्र पूछ दे तो याद रखिएगा एफ ई थ्री और ओ फोर होता है, इस बात को याद रखिएगा। और सीडेराइट का क्या होता है आप जानते होंगे, सीडेराइट का सूत्र होता है F E C O three, ठीक है, सीडेराइट का सूत्र होता है F E C O three. और हेम-, हेमेटाइट का क्या होता है, तो हेमेटाइट का एफ ई टू और ओ थ्री होता है, तो याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, जिंक ब्लेंड अयस्क का सांद्रण, अयस्क का सांद्रण किस विधि से होता है? यानी जिंक ब्लेंड अयस्क है, यानी सांद्रण मतलब हुआ यानी अशुद्धि, ये जिंक ब्लेंड अयस्क है, इसमें अशुद्धि है, को, कि कोई भी अयस्क है उसमें अशुद्धि रहता है तो उससे सांद्रण यानी उसे, अ, शुद्ध किया जाता है, यानी अशुद्धियाँ को निकाला जाता है, यानी सांद्रण। तो यानी Z N S, Z, Z N S यानी अयस्क है, इसको सांद्रण किस विधि से होता है, यानी सबसे उत्तम विधि कौन है, तो ये आपका फेन उत्प्लवन विधि है। कौन है? फेन उत्प्लवन विधि, इस बात को याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके बोर्ड एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है स्पेलेटर है, स्पेलेटर क्या है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। स्पेलेटर है तो यह अशुद्ध जिंक है, याद रखिएगा यह अशुद्ध जिंक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, और वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, अभिक्रिया N two plus three H two changing to N H three plus Q, Q kelvin में ताप बढ़ाने पर अमोनिया एन एच थ्री का उत्पाद बढ़ जाता, बढ़ता है, अमोनिया एन एच थ्री का उत्पाद घटता है, अमोनिया एन एच थ्री यानी अमोनिया के उत्पाद पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, या फिर इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस बात को याद रखिएगा, यहाँ पर क्यू क्या है, क्योंकि यहाँ पर उष्मा, उष्मा है, यानी उष्मा यानी ताप का और बढ़ाने पर, तो ये उष्मा क्षेपीय अभिक्रिया हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसमें कह रहा है जब ताप बढ़ाया जाएगा तो अमोनिया एन एच थ्री का उत्पाद क्या हो जाएगा, तो इस बात को याद रखिएगा घट जाएगा, क्या हो जाएगा, घट जाता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अमोनिया का उत्पादन घट जाता है। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन है, साधारण नमक का सूत्र है। साधारण नमक का सूत्र आप जानते होंगे एन ए सी एल होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका है, आवर्त सारणी के ग्रुप एक के सभी तत्व को जाना जाता है। आवर्त सारणी है, ग्रुप एक के जितने भी तत्व है उन्हें हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों उन्हें हम क्षारीय धातु के नाम से जानते हैं, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, क्षारीय धातु। और दोस्तों देखिए अगला क्या है, क्षारीय भूमि धातु, यानी वर्ग आपका दूसरा है, आवर्त सारणी के वर्ग दो है, वर्ग दो उसे हम क्षारीय भूमिज धातु के नाम से जानते हैं, और वर्ग एक को क्षारीय धातु के नाम से जानते हैं। और अक्रिय गैस क्या है, अक्रिय गैस, यानी दोस्तों ये वर्ग अठारह के जितने भी तत्व हैं वो सभी क्या हैं, अक्रिय गैस हैं। ठीक है, तो वर्ग अठारह में तो ये अक्रिय गैस हैं वर्ग अठारह के। ठीक है, तो दोस्तों इस बात को याद रखिएगा। तो इसका आंसर है ग्रुप एक, यानी वर्ग एक को क्षारीय धातु कहा जाता है, और क्षारीय, क्षारीय भूमि धातु वर्ग दो को, और अक्रिय तत्व वर्ग अठारह में रहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है देखिए क्या है, किस अणु का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य है? इन चार ऑप्शन में से किस अणु का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य है? तो देखिए इस ऑप्शन नंबर ऑप्शन बी हो जाएगा बी एफ थ्री। ठीक है, अगला क्वेश्चन है देखिए H three P O three है एक, H three P O three है एक, यह द्विवाह द्विभास्विक अम्ल है। और इस H three P O three क्या है, ये, ये फॉस, फॉस्फोरस एसिड है, इसका नाम क्या है, फॉस्फोरस एसिड है। यह एक क्या है, यह एक द्विभास्मिक अम्ल है, तो याद रखिएगा द्विभास्मिक अम्ल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्या सोडियम आवर्त सारणी के किस ग्रुप का सदस्य है? जो सोडियम है एन ए, यह आवर्त सारणी के किस वर्ग का तत्व है, यानी किस वर्ग का सदस्य है? तो याद रखिएगा दोस्तों ये वर्ग ग्रुप एक का है, आप पीरियोडिक टेबल पढ़ेंगे उसमें आप जानते होंगे। ठीक है, अगला क्या है, हीरे में कार्बन का संकरण है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हीरे में कार्बन का संकरण जो एस पी थ्री होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, समुद्र में ज, समुद्र जल से पाए जाने वाला तत्व है, तो समुद्र जल से आयोडीन प्राप्त करते हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, हाँ सही आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न काफ़ी लाजवाब है। देखिए क्या है, किसका प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था सबसे स्थिर है? किसका प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था सबसे स्थिर है? तो ऑप्शन से भी आप लोग छाड़ सकते हैं। देखिए टीन का भी होता है प्लस दो, और देखिए ए जी सिल्वर तो सिल्वर का प्लस एक होता है ऑक्सीकरण अवस्था, तो याद रखिएगा सिल्वर का एक होता है। और एफ ई आयरन, यानी आयरन का देखिए प्लस दो और प्लस तीन ये भी होता है, लेकिन इसमें ऑक्सीकरण सबसे सबसे मतलब अच्छा है प्लस तीन, ठीक है। तो दो को छोड़ दीजिए, तीन ही होगा। तो ये दोनों ऑप्शन सबसे पहले तो कट गया, ठीक है। इसका एक, इसका तीन, इसका दो भी होता है, लेकिन आ, मतलब ऑक्सीजन सबसे अच्छा है प्लस तीन को मानते हैं, ठीक है। अब देखिए टीन और पी, ये दो, इन दोनों का होता है प्लस दो। अब आंसर को, अब आंसर कौन मारिएगा, देखिए इन दोनों में कंपेरिजन होगा, तो देखिए इसका कि इसका यानी पी बी यानी लेड, तो इसका कंपैरिजन करेंगे तो इसका अंश सबसे प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था सबसे अच्छी स्थिर होगी। तो आप लोग याद रखिएगा लेड यानी पीबी का, ठीक है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्र, अगला प्रश्न आपका क्या है, देखिए कि प्राथमिक एमीन की पहचान, प्राथमिक एमीन की पहचान किसके द्वारा की जाती है। तो आप पढ़े होंगे ऑर्गेनिक Chemistry में प्राथमिक एमीन इसी सब पढ़ाए जाते हैं। तो प्राथमिक एमीन की पहचान किसके द्वारा की जाती है, तो देखिए C H C L three plus K O H के द्वारा की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संघनक बहुलक नहीं है, तो डेक्रॉन, डेक्रॉन आपका आंसर हो जाएगा डी डेक्रॉन। अगला क्वेश्चन है, ब्यूना एन तथा ब्यूना एस है। देखिए ब्यूना एन तथा ब्यूना एस ये एक संश्लेषित रबर है। कौन है, क्या है, संश्लेषित रबर, याद रखिएगा। अगला है एंजाइम क्या है, एंजाइम क्या है, कार्बोहाइड्रेट है या फिर लिपिड है या फिर प्रोटीन है या फिर नन ऑफ these में से कोई नहीं। तो दोस्तों ये प्रोटीन है, एंजाइम है, यह प्रोटीन है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्या है, ग्लिसरॉल है एक, देखिए गिल्स, ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल है एक, तो यह ग्लिसरॉल है एक ट्राइहाइड्रिक अल्कोहल है। क्या है, ट्राइहाइड्रिक अल्कोहल है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम मीठा अभिकर्ता है, मीठा अभिकर्ता कौन है इसमें, देखिए सैकरीन आपका मीठा अभिकर्ता है और एस्पार्टेम ये भी है और सोडियम साइक्लोमेट ये भी है। तो ऑप्शन नंबर आपका तीनों हो जाएगा, इन, इनमें से सभी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, वह पदार्थ जो शरीर के ताप यानी बुखार को कम करता है, वह, वह पदार्थ जो शरीर के बुखार को कम करता है, शरीर के ताप को कम करता है, उसे क्या कहते हैं, तो वह कहलाता है आपका ज्वरनाशी। क्या कहलाता है, तो ज्वरनाशी, ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर हो जाएगा। अगला है बोरेक्स का रासायनिक नाम क्या है। देखिए बोरेक्स का रासायनिक नाम क्या होता है, तो याद रखिएगा बोरेक्स का आपका रासायनिक नाम सोडियम टेट्राबोरेट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही आंसर हो जाएगा, सोडियम टेट्राबोरेट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, अगला प्रश्न आपका है पे, पेट में अत्यधिक अम्ल को बनने से रोका जा सकता है। पेट में अत्यधिक अम्ल, ठीक है, अत्यधिक अम्ल को बनने से रोका जा सकता है तो प्रत्यय अम्ल के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन देखिए तेईस नंबर लास्ट क्वेश्चन है। और दोस्तों ये क्वेश्चन इस, इससे पहले बोर्ड एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो संक्रमण तत्वों के समान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, तो याद रखिएगा N minus one into D के पावर वन माइनस दस इंटू एन एस के पावर वन माइनस दो, तो ये याद रखिएगा क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा। एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा और वीडियो को जरूर लाइक कर दें। जो न्यू स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार विजिट करें वो प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। ठीक है, वीडियो थोड़ी लेट आई है, ठीक है, तो कोई रीज़न होगा, ठीक है, इसीलिए भी लेट, इसीलिए वीडियो नहीं आ रही थी, तो आप लोग घबराइएगा नहीं, ठीक है। आप जहाँ भी पढ़ाई करते होंगे अच्छे से कीजिए, ठीक है। अगर ऑनलाइन मोबाइल से पढ़ते हैं ऑनलाइन तो अच्छे मोबाइल से पढ़िए, सही से पढ़िए आप लोग, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो के साथ और अच्छे से हम अब जल्द ही आपके लिए अच्छा अच्छा वीडियो लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो में आपके साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।